नमस्कार दोस्तों, PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। मैं विभा ताम्रकार, राजनीति विज्ञान की प्रवक्ता। यदि आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट्स ज़रूर करें और बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें, जिससे हमारी सारी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। आइए दोस्तों, आज हम पढ़ाते हैं अरस्तु का राजनीति विज्ञान का जनक कहलाना। अरस्तु राजनीतिक विज्ञान का जनक है। इससे संबंधित बहुत सारी जानकारी देंगे कि अरस्तु को राजनीति विज्ञान का जनक क्यों कहा गया है, क्यों वो राजनीति विज्ञान का जनक है। इससे संबंधित बातें हम करेंगे। ये भी बीए फाइनल और एमए का पेपर रहता है और ये बड़े मोस्ट क्वेश्चन रहते हैं राजनीति में। प्लेटो अरस्तु से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। सबसे पहले एक डनिंग के अनुसार है कि पश्चिमी जगत में राजनीति विज्ञान अरस्तु से ही प्रारंभ हुई है। पश्चिमी जगत में राजनीतिक विज्ञान अरस्तु से ही शुरुआत हुई है, प्रारंभ अरस्तु ने ही राजनीति विज्ञान का किया है। उसकी महानतम कृति पॉलिटिक्स को राजनीति विज्ञान की अनुपम निधि माना जाता है। अरस्तु से पूर्व प्लेटो ने राजनीति पर विचार किया था, किंतु उसका संपूर्ण ज्ञान कल्पनावादी था। किसमें था? प्लेटो का पूरा विचार कैसा था? कल्पनावादी, कल्पनावादी विचार उसको माना जाता है, काल्पनिक विचार। प्लेटो हवाई योजनाएँ बनाने वाला और स्वप्निल उड़ान भरने वाला था, करने वाला था, दार्शनिक था। क्या उसको कहते थे? हवाई योजनाएँ और स्वप्निल उड़ान, सपने में उड़ना, उसको ऐसा दार्शनिक कहा जाता था प्लेटो को, जिसको वास्तविकता तथ्यों से कोई मतलब नहीं था। प्लेटो को वास्तविकता से कोई मतलब नहीं था। प्लेटो की पद्धति निगमनात्मक है और वह केवल इस बात पर विचार करता है कि आदर्श राज्य कैसा होना चाहिए, अर्थात राजनीतिक स्थिति से उसे कोई मतलब नहीं था। उसकी दृष्टि में स्थूल रूप से दिखाई देने वाला वास्तविक जगत मिथ्या है और विचारों का काल्पनिक जगत वास्तविक है। ऐसी स्थिति में प्लेटो को हम अधिक से अधिक कवि, कलाकार या दार्शनिक कह सकते हैं। विषय पर क्रमबद्ध रूप से विचार करने वाला वैज्ञानिक नहीं कहा जा सकता है प्लेटो को। इसके अतिरिक्त प्लेटो के द्वारा राजनीतिक विज्ञान को स्वतंत्र विज्ञान का दर्जा भी प्रदान नहीं किया गया। प्लेटो के अनुसार राजनीति विज्ञान को स्वतंत्र विज्ञान का दर्जा प्राप्त नहीं था। वह राजनीति शास्त्र को नीति शास्त्र का ही एक अंग मानता था। कौन? प्लेटो।
राजनीति विज्ञान को एक स्वतंत्र विज्ञान की गरिमा प्रदान करने का कार्य अरस्तु के द्वारा ही किया गया। अरस्तु ने ही राजनीति विज्ञान को एक स्वतंत्र विज्ञान की संज्ञा दी थी। उसने नीति शास्त्र और राजनीति शास्त्र में अंतर किया। उसने राजनीति विज्ञान को उच्च कोटि का शास्त्र माना, क्योंकि यह राज्य जैसी सर्वोच्च संस्था का अध्ययन करता है। राज्य एक सर्वोच्च संस्था है, उसका अध्ययन राजनीति विज्ञान था। अरस्तु को निम्नलिखित कारणों के आधार पर राजनीति विज्ञान का जनक अथवा प्रथम राजनीतिक वैज्ञानिक कहा जा सकता है। अरस्तु को राजनीति राजनीतिक विज्ञान का जनक और प्रथम राजनीतिक वैज्ञानिक कहा जाता है। उसकी पद्धति कैसी थी? अग्नात्मक विधि का अनुसरण। उसने किस विधि का किया था? अग्नात्मक विधि का अनुसरण। अधिकतर विद्वानों ने अरस्तु को राजनीति शास्त्र के क्षेत्र में अग्नात्मक विधि के प्रेरणता के रूप में स्वीकार किया। इस विधि की विशेषता यह है कि इसमें विचारक जो कुछ देखता है, वह जिन ऐतिहासिक तथ्यों की खोज करता है, उसका निष्पक्ष रूप से बिना अपनी किसी पूर्ण धारणा के अध्ययन करता है और इस अध्ययन के फलस्वरूप जो कुछ भी निष्कर्ष निकलता है, उसमें वैज्ञानिकता का पुट होता है। इस दृष्टि से अरस्तु ने अपने समय में प्रचलित एक सौ अंठावन संविधान का अध्ययन किया था। कितने संविधानों का अध्ययन किया था? एक सौ अंठावन संविधानों का उसने अध्ययन किया और उस अध्ययन के संदर्भ में निकले निष्कर्षों के आधार पर ही राज्य के सिद्धांतों का प्रतिपादित किया था। जो एक सौ अंठावन संविधानों का जब उसने अध्ययन किया, जब एक राजनीति विज्ञान का उसने सार निकाला। फिर आता है राजनीति विज्ञान को नीति शास्त्र से पृथक करना। राजनीति शास्त्र को नीति शास्त्र से पृथक करना। प्लेटो ने राजनीति शास्त्र को नीति शास्त्र का एक अंग माना है, प्लेटो ने, लेकिन अरस्तु ने नहीं माना। उसने राजनीति शास्त्र को नीति शास्त्र में ही समाहित कर दिया। उसने अंग माना, इसने नीति शास्त्र को राजनीति में ही समाहित कर दिया, जिससे राजनीति शास्त्र का अपना स्वतंत्र और पृथक स्थान नहीं रहा। इसके विपरीत अरस्तु वह प्रथम विचारक है जिसने राजनीति शास्त्र को नीति शास्त्र से पृथक कर उसे स्वतंत्र स्थान प्रदान किया था। अरस्तु एक ऐसा विचारक है जिसने नीति शास्त्र को राजनीति शास्त्र दोनों को अलग कर दिया और राजनीति शास्त्र को एक स्वतंत्र विज्ञान माना। प्लेटो ने राजनीति शास्त्र को नीति शास्त्र में ही प्रभावित कर दिया था, तो वह स्वतंत्र नहीं हुआ। इसने राजनीति विज्ञान को एक स्वतंत्र विज्ञान माना, जिसने नीति शास्त्र और राजनीति शास्त्र में अंतर किया। उसके अनुसार नीति शास्त्र का संबंध उद्देश्यों से है।
जबकि राजनीति शास्त्र का संबंध उन साधनों से है जिसके द्वारा उद्देश्यों को प्राप्त किया जाता है। क्या है? नीति शास्त्र का संबंध उद्देश्यों से है, जबकि राजनीति का संबंध उन साधनों से है जिनके द्वारा उद्देश्य को प्राप्त किया जाता है। राजनीति शास्त्र से एक उद्देश्य को प्राप्त किया जा सकता है। फिर आता है यथार्थवादी दृष्टिकोण, यथार्थवादी विचारक। अरस्तु कैसा था? यथार्थवादी विचारक। अरस्तु प्रथम विचारक है जिसने राजनीति पर यथार्थवादी और व्यवहारिक दृष्टिकोण से विचार किया। उसने सदैव ही अतिवादिता से बचते हुए मध्यम मार्ग का अनुसरण किया। ये इसकी बहुत बड़ी वो है कि उसने मध्यम मार्ग का अनुसरण किया था। इसमें कैटलिन के शब्दों में लिखता है कैटलिन कि अरस्तु सामान्यतः ज्ञान और मध्यम मार्ग का सबसे बड़ा प्रतिपादक है। व्यवहारिक विचारक होने के कारण अरस्तु ने मध्यम मार्ग के अनुसरण पर सबसे अधिक ज़ोर दिया। उसने अपने पूरे विचारों में मध्यम बीच का मार्ग अपनाया था। वह यह मानता था कि विकास के मार्ग में सबसे बड़ा अवरोधक असंतुलन है, चाहे वह राजनीतिक असंतुलन हो अथवा सामाजिक और आर्थिक असंतुलन। यह असंतुलन अतियों के कारण पैदा होता है। साम्यवाद, निरंकुशता, आंगिकता, समानता आदि सभी को वह अति समझता है, इसलिए वह इसके बीच का मार्ग अपनाने का समर्थन करता है। पॉलिटिक्स का सिद्धांत एक मध्यम मार्ग मार्ग है, जिसके अनुसरण द्वारा अरस्तु ने राजनीति और आर्थिक असंतुलन को सदैव के लिए दूर करने का प्रयत्न किया। इस प्रयत्न को एक वैज्ञानिक उपचार कहा जा सकता है। फिर आता है राज्य के पूर्ण सिद्धांत का क्रमबद्ध निरूपण। राज्य के सिद्धांत का क्रमबद्ध निरूपण। उसने राज्य के अरस्तु ही वह पहला विचारक है जिसने रा, जिसने राज्य का पूर्ण सैद्धांतिक वर्णन किया है। राज्य के जन्म और उसके विकास को लेकर उसने उसके स्वरूप, संविधान की रचना, सरकार के निर्माण, नागरिकता की व्याख्या, कानून की सर्वोच्चता और क्रांति आदि अनेक महत्वपूर्ण विषयों पर उसने विस्तार से प्रकाश डाला है। बारकर के शब्दों में अरस्तु के विचार प्रहा आधुनिकता है, भले ही अरस्तु का राज्य केवल एक नगर राज्य ही रहा है। फिर आता है संविधानों का वैज्ञानिक वर्गीकरण। बारकर ने अरस्तु की महान कृति पॉलिटिक्स के अनुवाद में लिखा है, अगर कोई यह पूछे कि अरस्तु की पॉलिटिक्स ने सामान्यतः यूरोपीय विचारधाराओं को उत्तराधिकार के रूप में क्या दिया? तो इसका उत्तर एक ही शब्द में दिया जा सकता है, संविधान शास्त्र। वास्तव में संविधान के बारे में जितना विस्तृत अध्ययन हमें अरस्तु की पॉलिटिक्स से मिलता है, उतना अनन्य नहीं। और उस समय जबकि दुनिया में राजनीति विचारधाराओं का उदय हो रहा था, संविधान पर व्यक्त अरस्तु के विचार कर के विचार जैसे मालूम होते हैं। फिर आता है नागरिकता की व्याख्या। तो अरस्तु द्वारा नागरिकता की जो व्याख्या दी गई है, वह राजनीति शास्त्र के लिए बहुत सहायक और आधुनिक नागरिकता की परिभाषा को निर्धारित करने में मार्गदर्शन सिद्ध होगी। नागरिकता संबंधी विषय के अध्ययन के लिए आगे चलकर विद्वानों ने अरस्तु के मूल विचारों को ही आधार माना है। फिर आता है कानून की सर्वोच्चता का प्रतिपादन। अरस्तु ने कानून की सर्वोच्चता को प्रतिपादन बनाया है, जबकि प्लेटो कानून को मानता ही नहीं था, वह नैतिकता पर बल देता था। अरस्तु ने कानून की सर्वोच्चता के बारे में एक साम्यिक विचार प्रस्तुत किया है। अरस्तु सर्वाधिक बुद्धि संपन्न व्यक्तियों के विवेक के स्थान पर परंपरागत नियमों और कानूनों की श्रेष्ठता में विश्वास करता है, जबकि प्लेटो अति मानव के शासन में विश्वास करता था। अरस्तु के कानून की सर्वोच्चता के जिस सिद्धांत का प्रतिपादन किया है, उसमें वैधानिक वैधानिकता संप्रभुता के बीच निहित है। फिर आता है सरकार के अंगों का निर्धारण। अरस्तु ने सरकार के तीन अंगों, नीति निर्धारक, प्रशासकीय और न्यायिक का निरूपण किया है। तीन अंग कौन कौन से हैं? एक है नीति निर्धारक, प्रश्न है प्रशासकीय और न्यायिक। ये शासकीय अंग वर्तमान समय में व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के समान ही है। जो वर्तमान में व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका है, वही अतीत में अरस्तु के नीति निर्धारण, प्रशासकीय और न्यायिक है। अरस्तु ने इन विभिन्न शासकीय अंगों के संगठन, कार्यक्षेत्र और शक्तियों के बारे में विस्तार से विचार किया। अरस्तु की यह खोज आगे चलकर शक्ति पृथक्करण सिद्धांत तथा नियंत्रण और संतुलन के सिद्धांत की रूपरेखा बनी। आशा करती हूँ दोस्तों कि ये भी बहुत अच्छी तरह से आपको समझ में आ गया होगा कि अरस्तु राजनीति विज्ञान का जनक क्यों कहलाया। इसी कारण अरस्तु को राजनीति विज्ञान का प्रथम वैज्ञानिक और राजनीति विज्ञान का जनक कहा जाता है। धन्यवाद दोस्तों।